All of you fix guideline platform पर आपका welcome. इस सेशन के अंदर पढ़ेंगे राजस्थान की सिंचाई परियोजनाएं। और राजस्थान की जो सिंचाई परियोजनाएं हैं वो तीन प्रकार से हैं। और सबसे बड़ी जो परियोजना है जिसे अपन बहुउद्देशीय परियोजना कहते हैं। और बहुउद्देशीय परियोजना का मतलब होता है कि ऐसी परियोजना जहां पर सिंचाई के लिए, पेयजल के लिए, विद्युत परियोजना के लिए, मछली उत्पादन के लिए अपन आ, काम में ले। तो चलो पढ़ते हैं हमारी सिंचाई परियोजनाएं राजस्थान की कौन कौन सी इम्पोर्टेंट हैं। चलो शुरू करते हैं। इससे पहले कोई ए, कुछ इम्पोर्टेंट फैक्ट के बारे में। तो राजस्थान का कृषि सिंचित जो क्षेत्र है वो इकसठ पॉइंट पैंतीस लाख हेक्टेयर क्षेत्र में विस्तृत है और राज्य के कुल यानी संघन कृषि क्षेत्र का इकतीस पॉइंट नब्बे प्रतिशत है। और सकल बोए गए क्षेत्र का सिंचित क्षेत्र जो आता है पैंतीस प्रतिशत आता है और साठ प्रतिशत आंतरिक प्रवाह का जल पाया जाता है। सर्वाधिक सिंचाई वाले जिले हैं गंगानगर, अलवर, जयपुर, हनुमानगढ़। राजस्थान की जो नवीनतम जल नीति थी वो 2010 थी और भारत के कुल स्थायी जल संसाधनों में राजस्थान का जो हिस्सा आता है वो आता है वन पॉइंट एक सिक्स परसेंट। और एक मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्न ये है कि सिंचाई प्रबंधन एवं प्रशिक्षण संस्था का मुख्यालय कहाँ है? तो कोटा में है। सिंचाई के साधन कौन कौन से हैं? तो तीन, एक नलकूप, कुएं, नहरों से होता है और तालाबों और झरनों से होता है। तो नलकूप और कुएं से जो सर्वाधिक जयपुर में और लगभग छियासठ प्रतिशत हिस्सा नलकूपों और कुएं से होता है सिंचाई। और नहरों से सर्वाधिक गंगानगर और हनुमानगढ़ लगभग तैंतीस प्रतिशत यानी नहर संसाधन से होता है। और तालाब और झरनों से एक प्रतिशत सर्वाधिक जो होता है भीलवाड़ा में। अब अपन सिंचाई जो परियोजनाएं हैं वो क्षेत्रफल की दृष्टि से सिंचित जो एरिया है वो तीन वर्गों में डिवाइड कर सकते हैं। एक लघु सिंचाई परियोजना, एक मध्यम, एक वृहद सिंचाई परियोजना। तीनों जो हैं, लघु सिंचाई जो परियोजना है वो 2000 हेक्टेयर भूमि सिंचित करने वाले वर्ग को शामिल किया गया। मध्यम 2000 से लेकर 10,000 एकड़ भूमि सिंचित करने वाले एरिया को शामिल किया गया। वृहद सिंचाई परियोजना दो दस हज़ार हेक्टेयर से अधिक भूमि को सिंचित करने वाले परियोजना को इस वर्ग में शामिल किया गया। अपन पढ़ते पहले वृहद सिंचाई परियोजना। और सबसे जो इम्पोर्टेंट जो सिंचाई जो परियोजना है जिसका नाम है इंदिरा गांधी सिंचाई परियोजना, इसका जो निर्माण कार्य जो सबसे पहले जो किया गया था वो या क्या कह सकते हैं उद्घाटन जो किया गया था वो श्री गणेश या किया गया था। तो ये तत्कालीन गृह मंत्री गोविंद वल्लभ पंत थे, उन्होंने इकतीस मार्च उन्नीस सौ अट्ठावन को किया गया था। और ग्यारह अक्टूबर उन्नीस सौ इकसठ सिंचाई हमारी प्रारंभ हो जाती है। और जब तत्कालीन जो उपराष्ट्रपति डॉक्टर राधाकृष्णन ने नौरंगदेसर वितरिका में जल प्रभावित किया था, और जबकि ये राजस्थान नहर के नाम से जानी जाती थी, लेकिन दो नवंबर उन्नीस सौ चौरासी के चौरासी के अंदर क्या हुआ कि इंदिरा गांधी नहर परियोजना इसका नाम दे दिया गया। इसके बाद में इंदिरा गांधी नहर की प्रारंभिक रूपरेखा कब तैयार की गई थी? तो 1948 में, और इंजीनियर जो कंवर सेन नाम के व्यक्ति थे उन्होंने सबसे पहले ये रूपरेखा तैयार की थी। इसके बाद में सिंचित क्षेत्र अपना आएगा और ये याद रख लेना कि भाई कि भाई सिंचित क्षेत्र सोलह पॉइंट सत्रह लाख हेक्टेयर जिसकी वित्तीय सहायता करता है विश्व बैंक। इंदिरा गांधी नहर को अन्य किस नाम से जानते हैं? तो जीवन रेखा या मरुगंगा। इंदिरा गांधी नहर का मुख्यालय कहाँ है? तो ये जयपुर में है। इंदिरा गांधी नहर का उद्गम कहाँ से होता है? तो पंजाब के फिरोजपुर के निकट सतलज व्यास नदियों के संगम स्थल पर हीर के बैराज बांध से होता है। इंदिरा गांधी नहर जो पंजाब और हरियाणा के बहने के बाद में राजस्थान हनुमानगढ़ जिले की तहसील के खारा, टिब्बी तहसील के खारा गांव में प्रवेश करती हैं। तो इस परियोजना में श्री गंगानगर, बीकानेर, जैसलमेर और बाड़मेर की जलापूर्ति होती है। और एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि हनुमानगढ़ के स्वयंग्रस्त क्षेत्र के उपचार कार्य के लिए नीदरलैंड की जो कंपनी है आर्थिक सहयोग करती हैं, उसे इस कंपनी को इंडो डच के नाम से जानते हैं। और इंदिरा गांधी नहर के लाभान्वित जिले कितने? तो नौ हैं। तो कौन कौन से हैं? गंगानगर, बीकानेर, जैसलमेर, बाड़मेर, जोधपुर, नागौर, झुंझुनू, चूरू, हनुमानगढ़। और इंदिरा गांधी नहर परियोजना झुंझुनू जिले का केवल और केवल पेयजल सुविधा के लिए पानी वहाँ पे अवेलेबल होता है। और इंदिरा गांधी नहर का सर्वाधिक जो कमांड एरिया जैसलमेर में, इसके बाद में बीकानेर में है। और इस नहर की कुल लंबाई है छः सौ उनचास किलोमीटर और चौड़ाई है एक सौ चौंतीस फीट न्यूनतम, और अधिकतम जो यहाँ की जो चौड़ाई है दो सौ अठारह फुट है। और पानी की जो गहराई है वो इक्कीस किलोमीटर। इंदिरा गांधी नहर की कुल लंबाई अगर बात करें तो छः सौ उनचास किलोमीटर, जिसे दो अपन भागों में बांट सकते हैं, एक तो प्रथम भाग, एक है द्वितीय भाग। प्रथम भाग जिसे फीडर नहर के नाम से जानते हैं, इनकी कुल लंबाई दो सौ चार किलोमीटर, जो पंजाब में एक सौ पचास किलोमीटर, राजस्थान में पैंतीस किलोमीटर और अठारह किलोमीटर हरियाणा में बहकर, और राजस्थान में यानी हिरके बैराज बैराज जो बांध है पंजाब में, वहाँ से ये लेकर हनुमानगढ़ के मिस्ता वाली हेड तक इसका विस्तार है, यानी ये कुल मिलाकर दो सौ चार किलोमीटर तक विस्तृत है। और इस नहर जो फीडर नहर जिसे कहा जाता है, और इसके जो बीच में पानी का दोहन नहीं किया जाता। दूसरा भाग जिसे मुख्य नहर के नाम से जानते हैं, इसकी लंबाई है चार सौ पैंतालीस किलोमीटर और मिस्ता वाली हेड से लेकर जैसलमेर के मोहनगढ़ तक यानी इसका विस्तार है। और इनकी कुल लंबाई की अगर बात करें चार सौ पैंतालीस किलोमीटर है। और हमारी जो महकों के बीच हैरी के बैराज बांध से लेकर और मोहनगढ़ तक यानी कुल अगर लंबाई की अगर बात करें तो छः सौ उनचास किलोमीटर है। और सारी जितनी भी जो उप शाखाएं और शाखाएं लिफ्ट नहरें सारी जो वितरिकाएं हैं उनको जोड़कर अगर आप बात करें तो कुल लंबाई है नौ हज़ार साठ किलोमीटर।
दो चरणों में इनका जो निर्माण कार्य हुआ था, ये यानी प्रथम चरण की अगर बात करें तो कुल लंबाई ये थी जो हेरकी बैराज बाँध से लेकर मोहनगढ़ तक, और प्रथम चरण में निर्माण कार्य जो पूरा हुआ था तीन सौ तिरानवे किलोमीटर और दूसरा जो चरण हुआ था जो दो सौ छप्पन किलोमीटर। प्रथम चरण का निर्माण, प्रथम चरण का निर्माण देखिए कुल लंबाई तीन सौ तिरानवे किलोमीटर, जैसे फीडर नहर 204 किलोमीटर ये निर्माण हुआ। इसके साथ हिरके बिराज बाँध मिस्तावाली हेड से लेकर मुख्य नहर एक सौ नवासी किलोमीटर जो मिस्तावाली हेड से सत्तासर गांव जो पुंगल में पड़ता है, बीकानेर तहसील, बीकानेर जिले की पुंगल तहसील में। तो इसका जो निर्माण जो कार्य जो कंप्लीट हुआ था, प्रारंभ हुआ था उन्नीस सौ अट्ठावन में और कंप्लीट हो गया था उन्नीस सौ पचहत्तर के अंदर। तो इस भाग का भाग पर द्वारा यानी पाँच पॉइंट सात लाख हेक्टेयर सिंचाई क्षमता का सृजन हुआ। और कौन कौन सी प्रथम चरण के अंदर शाखाओं का निर्माण हुआ था? अनूपगढ़, सूरतगढ़ और पुंगल। द्वितीय चरण, द्वितीय चरण सत्तासर जो गांव है पुंगल तहसील बीकानेर जिले से लेकर मोहनगढ़ जैसलमेर की तक यानी इस नहर का निर्माण हुआ था और कुल मिलाकर दो सौ छप्पन किलोमीटर ये नहर बनी थी। और अंतिम जो मोहनगढ़ नामक जो स्थान है इसको इंदिरा गांधी नहर को अंतिम जो छोर को अपन कहते हैं जीरो पॉइंट के नाम से जानते हैं। इस भाग का निर्माण कार्य इकतीस दिसंबर उन्नीस सौ छियासी के अंदर यानी पूरा हुआ था। अब अपन पढ़ते हैं राजस्थान की इंदिरा गांधी नहर की लिफ्ट नहरें। तो राजस्थान में कितनी लिफ्ट नहरें हैं? तो लिफ्ट नहरें हैं वो सात ही मानेंगे, लेकिन एक निर्माणाधीन है, एक प्रस्तावित है। और लिफ्ट नहर किसे कहते हैं? तो लगभग जो नहर के बाईं ओर का इलाका जो ऊंचा होने के कारण पानी स्वतः प्रभावित न होने के कारण नहर प्रणाली पर लिफ्टें बनाई गई हैं। और सबसे पहले जो लिफ्ट नहरें आती हैं जिसका नाम है चौधरी कुंभाराम लिफ्ट नहर, जिसे प्राचीन नाम था या पुराना नाम था नोहर सावा लिफ्ट नहर, जो हनुमानगढ़, चूरू, बीकानेर और झुंझुनू इन चार जिले ये लाभित जिले हैं। और इस लिफ्ट नहर पर अपनी योजना संचालित है जिसमें गंदेली सावा लिफ्ट नहर के नाम से जानते हैं और जर्मन के सहयोग से और लक्ष्मी नारायण मित्तल के सहयोग से अपनी योजना चलाई जा रही है। इस योजना में प्रथम चरण में हनुमानगढ़, चूरू और द्वितीय चरण में चूरू व झुंझुनू के कुछ गांवों को जलापूर्ति या फिर पेयजल सुविधा के लिए उपलब्ध करवाती हैं। दूसरी जो लिफ्ट नहर है जिसको कहते हैं अपन कंवर सेन लिफ्ट नहर, और इसको पुराना नाम था बीकानेर नूलकर से लिफ्ट नहर, और जो बीकानेर और, और गंगानगर जिलों में जो बहती हैं। इसके बाद में पन्नालाल बारूपाल लिफ्ट नहर जो गजनेर लिफ्ट नहर के नाम से जान जानी जाती थी, बीकानेर नागौर जिलों में लाभित है। और इसके बाद में वीर तेजाजी लिफ्ट नहर, और इसका जो प्राचीन नाम था भैरूदान बागड़सर लिफ्ट नहर, जो बीकानेर जिले में ही केवल बीकानेर जिले को ही लाभित है। और इसके बाद डॉक्टर करनी सिंह लिफ्ट नहर, ये कोलायत में, ये जोधपुर और बीकानेर। और गुरु जम जमेश्वर लिफ्ट नहर जिसका पुरान पुराना नाम था फलोदी लिफ्ट नहर, जो जोधपुर, बीकानेर और जैसलमेर जिलों में ये प्रभावित हैं। इसके बाद जयनारायण व्यास लिफ्ट नहर पोकरण लिफ्ट नहर के नाम से जाना जाता था, जो जैसलमेर और जोधपुर जिलों में पानी सिंचाई के लिए या पेयजल के लिए काम में लिया जाता है। निर्माण लिफ्ट नहर कौन सी है? तो बाबा रामदेव लिफ्ट नहर जो गडर रोड बाड़मेर तक यानी मोहनगढ़ से लेकर गडर रोड के बीच का जो पहले उसे उपशाखा के नाम से जानते थे। और ये प्रस्तावित लिफ्ट नहर जो भैरूदान चालनी लिफ्ट नहर है वो जैसलमेर में है। और राजस्थान में यानी इंदिरा गांधी नहर परियोजना पर कितनी शाखाएं हैं? तो नौ शाखाएं हैं। सबसे पहली रावसर शाखा जो हनुमानगढ़ में, अनूपगढ़ शाखा जो गंगानगर में है, पुंगल शाखा बीकानेर में है और दंतौर शाखा बीकानेर में, वीरसलपुर ये बीकानेर में है और चारणवाला शाखा बीकानेर में है और जैसलमेर में शहीद बीरबल शाखा जैसलमेर में, सागरमल गोपा जैसलमेर में। आपसे अब एक प्रश्न पूछा जाता है कि जा सक कई बार पूछा जाता है कि कौन से ज़िले में सर्वाधिक शाखाओं बहती हैं? तो बीकानेर में सबसे ज़्यादा शाखाएं बनी हुई हैं। और इंदिरा गांधी नहर परियोजना की तीन उपशाखाएं हैं, एक लीलवा उपशाखा, एक दीगा, एक बकरतुला या जिसे गडर रोड उपशाखा के नाम से जानते हैं। अगला अगली जो परियोजना है भाखड़ा नांगल परियोजना, जो राजस्थान, पंजाब, हरियाणा की संयुक्त परियोजना है। ये सबसे भारत की सबसे बड़ी नदी घाटी परियोजना है। और भाखड़ा नांगल परियोजना जो राजस्थान की हिमालय नदियों से यानी दो पॉइंट सॉरी जीरो पॉइंट दो एक और एम ए एफ पानी मिलता है हमें। और भाखड़ा नांगल परियोजना पर दो बांध बने हुए हैं, एक तो पंजाब के होशियारपुर जिले के भाखड़ा नामक स्थान पर 226 जो मीटर ऊंचा है, दूसरा जो भाखड़ा ये नांगला है, ठीक है ना, नांगला ये या थोड़ा सा करेक्शन कर लेना। और भाखड़ा 12 किलोमीटर दूर या नांगल स्थान पर यानी 29 किलोमीटर ऊंचा नांगला बांध बनाया गया है। और भाखड़ा बांध देश का सबसे ऊंचा जो बांध है, भाखड़ा बांध परियोजना सबसे जो लाभान्वित जिला है जो हनुमानगढ़ है। और इस परियोजना में राजस्थान के श्री गंगानगर हनुमानगढ़ जिले के साथ ही चूरू जिला भी जल व विद्युत एवं श्री गंगानगर हनुमानगढ़ चूरू झुंझुनू सीकर बीकानेर विद्युत परियोजना के लिए आपूर्ति के लिए यानी ये लाभान्वित जिले आते हैं, ठीक है ना। तो <clears throat> सिंचाई के लिए श्री गंगानगर हनुमानगढ़ है, बाकी विद्युत परियोजना के लिए आते हैं ज़्यादातर। बांग्ला बांध से निकली गई ये परियोजना है या नहर है जो पंजाब, हरियाणा और राजस्थान की सिंचाई सुविधा उपलब्ध करवाती है हमें। और भाखड़ा जो मुख्य नहर पंजाब से, पंजाब की रोपड़ से निकलती है और जो वह हरियाणा से हिसार के लोहाना कस्बे तक यानी विस्तृत है। इनकी कुल लंबाई एक सौ पचहत्तर किलोमीटर है। अगली व्यास नदी, तो व्यास नदी राजस्थान, पंजाब, हरियाणा की संयुक्त परियोजना है। और रावी व्यास जो नदियां हैं इनके जल के उपयोग करने के लिए ये परियोजना शुरू होती हैं। और व्यास जो परियोजना है इंदिरा गांधी नहर परियोजना की नियमित जलापूर्ति करने में मदद करती हैं। उन पर दो चरणों में काम होता है। प्रथम चरण व्यास सतलज लिंक नहर बनाई गई और दूसरा जो चरण है पोंग बांध बनाया गया जो इंदिरा गांधी नहर परियोजना की नियमित जलापूर्ति करती हैं। अगली परियोजना चंबल परियोजना, और चंबल परियोजना <clears throat> स्टार्ट हुआ था उन्नीस सौ बावन या चौपन में शुरू की गई थी और ये राजस्थान और मध्य प्रदेश की संयुक्त परियोजना है जो हिस्सा है फिफ्टी फिफ्टी दोनों दोनों राज्यों का। यह परियोजना राजस्थान और मध्य प्रदेश राज्यों के सहयोग से बनाई गई है। इस पर चार डैम हैं, एक गांधी सागर बांध और राणा प्रताप सागर, जवाहर सागर और कोटा बांध। आगे देखिए पहला गांधी सागर बांध, तो यहाँ पे विद्युत उत्पादन क्षमता होती है तेईस मेगावाट की पाँच इकाइयाँ हैं, कुल मिलाकर एक सौ पंद्रह मेगावाट उत्पादन होता है। और गांधी सागर बांध उन्नीस सौ साठ में मध्य प्रदेश के भानीपुरा भानपुरा तहसील के भानपुरा से तैंतीस किलोमीटर दूर मध्य प्रदेश और मध्य प्रदेश के चौरासी गढ़ से आठ किलोमीटर दूर पर घाटी की चौड़ाई कम की गई है। ये चौरासी गढ़ आठ किलोमीटर पहले एक घाटी पर बना हुआ ये डैम है। और इनकी गांधी सागर बांध यानी पाँच सौ चौदह मीटर लंबा है और बासठ पॉइंट सत्रह मीटर ऊंचा है। ये भी सीईटी में बहुत बार, दो तीन बार आपसे पूछा जा चुका है सीईटी के अंदर कि इनकी कुल लंबाई कितनी है। राणा प्रताप सागर बांध तो जल विद्युत उत्पादन यानी तिरालीस जो मेगावाट की चार इकाइयाँ कुल मिलाकर एक सौ बहत्तर मेगावाट उत्पादन करती है। और ये भी प्रश्न पूछा जा चुका है कि भाई सबसे ज़्यादा विद्युत उत्पादन कौन सा डैम करता है, तो राणा प्रताप सागर बांध। और ये है कहाँ पे, तो ये चित्तौड़गढ़ जिले में है। और इनकी ऊंचाई कितनी है, तो तिरपन दशमलव नौ मीटर, तो ये, ये उसका याद कर लेना। इसके बाद जवाहर सागर बांध, तो तैंतीस मेगावाट की तीन इकाइयाँ कुल मिलाकर निन्यानवे मेगावाट उत्पादन क्षमता ये उत्पादन करता है। ये है कहाँ पे, तो कोटा में और बूंदी में भी सिंचाई परियोजना के लिए ये काम में ली जाती हैं। इसके बाद कोटा बैराज बांध, ये केवल सिंचाई के लिए बना हुआ डैम है। ये तिरपन में शुरू हुआ था, उन्नीस सौ साठ के अंदर ये बनकर तैयार हुआ था। इस पर दो नहरें निकाली गई, एक बाएं तरफ एक दाएं तरफ। तो ये आप याद कर लेना, इनकी जो लंबाई है वो एक सौ अठहत्तर किलोमीटर है।
इसके बाद माही नदी परियोजना। तो माही नदी मध्य प्रदेश और राजस्थान और गुजरात में बहती है और इस परियोजना का निर्माण उन्नीस सौ बहत्तर में हुआ था। और राजस्थान और गुजरात की ये संयुक्त परियोजना है और उनकी जो हिस्सेदारी है वो पैंतालीस अनुपात पचास सॉरी पचपन, पैंतालीस अनुपात पचपन ये संयुक्त परियोजना राजस्थान और गुजरात की है। और इंदिरा गांधी ने उन्नीस सौ जो एटी थ्री के अंदर इसका जो लोकार्पित किया था। और इसका जो प्रथम चरण है बांसवाड़ा के बोर, इस पर देखिए तीन चरणों में यानी काम पूरा होता है। तो प्रथम चरण देखिए, तो बांसवाड़ा के बोरखेड़ा के पास जो लगभग अपन मानते हैं तीन किलोमीटर लंबे जो माही सागर बांध बना हुआ है और राजस्थान का सबसे लंबा ये डैम है। दूसरा जो चरण है बांसवाड़ा के कादली पीकअप नामक बांध बना हुआ है और ये यहाँ से जो निकलती है बीकाबाई सागवाड़ा व आनंदपुरी नामक दो नहरें निकलती हैं और डूंगरपुर जिले की सिंचाई के लिए ये पानी काम में लिया जाता है। तीसरा जो चरण है गुजरात के कडाना बांध जहाँ बना हुआ है, सौ प्रतिशत वित्तीय राशि है जो गुजरात सरकार की है और इसे विद्युत गृह से ये राजस्थान को विद्युत प्राप्त भी होती है। इसके अलावा बांसवाड़ा के लीलवाणी जो नामक स्थान पर ही विद्युत जो गृह स्थापित किए गए हैं, यहाँ के 140 मेगावाट विद्युत प्राप्त होती है और इस परियोजना में सर्वाधिक जो भाग बांसवाड़ा को प्राप्त होता है। और यह परियोजना है राजस्थान के बांसवाड़ा जिले में राजस्थान और मध्य प्रदेश की सीमा पर स्थित है और यहाँ पर 25 मेगावाट की दो इकाइयाँ लगाई गई हैं। अगली जवाई बांध परियोजना, तो जवाई बांध का जो निर्माण किया गया था उन्नीस सौ छियालीस को जोधपुर रियासत के महाराजा उमेद सिंह ने और पाली के सुमेरपुर यानी एरिनपुरा के पास स्टेशन से ढाई किलोमीटर दूरी पर ये करवाया गया था। इसे राजस्थान आ, या कह सकते हैं पश्चिम राजस्थान का इसे अमृत सरोवर भी कहा जाता है। मोस्ट इम्पोर्टेंट है कि भी जवाई बांध को 9 अगस्त उन्नीस सौ सतहत्तर को सही का पानी यहाँ पे डाला जाता है और इस बांध की पानी की आवक कम होने पर उदयपुर के कोटड़ा तहसील के निर्मित जो सही परियोजना है ये जोड़ा जाता है। तो पूछा जा सकता है कि सही परियोजना का संबंध कौन से बांध से है, तो जवाई बांध से है। और ये बांध लूणी की सहायक जवाई नदी पर पाली के सुमेरपुर से बना हुआ है और एक नहर इसकी यानी उसकी जो शाखाएं भी निकलती हैं। अगली परियोजना लखवार बांध परियोजना। तो लखवार बांध परियोजना की शुरुआत यानी शुरू में ये उत्तर प्रदेश, राजस्थान, उत्तराखंड और दिल्ली, हरियाणा, दिल्ली और हिमाचल प्रदेश के साथ यानी ये शुरू हुई थी, लेकिन कुछ कारणों के बाद में उसे राष्ट्रीय परियोजना घोषित कर दी गई और नब्बे प्रतिशत धन केंद्र सरकार उसका वहन करेगी और दस प्रतिशत जो राज्य सरकार है वे वहन करेगी। ये है कहाँ पे? तो लखवार जो परियोजना है वो उत्तराखंड जिले में डैम बना हुआ है। लखवार बांध परियोजना यह दिल्ली को क्या करेगी, पेयजल मिलेगा और बाकियों को सिंचाई के लिए पानी दिया जाएगा। लखवार जो बांध परियोजना की कुल लागत यानी नौ हज़ार तीन हज़ार नौ सौ छियासठ दशमलव पाँच एक करोड़ है। इसके बाद गंग नहर परियोजना, तो गंग नहर परियोजना भारत की प्रथम नहर सिंचाई परियोजना थी और इसका जो उद्घाटन हुआ था उन्नीस सौ सत्ताईस के अंदर तत्काल वायसराय लॉर्ड इरविन थे, उन्होंने शिवपुर हेड में पानी छोड़कर ये उद्घाटन किया था। इसके बाद उनकी कुल लंबाई तो एक सौ उनतीस किलोमीटर है और राजस्थान की इसकी जो लंबाई है सत्रह किलोमीटर है और पंजाब में एक सौ बारह किलोमीटर है। तो गंगा नहर की आधारशिला जो फिरोजपुर हेड से रखी गई और 1921 के अंदर तत्कालीन बीकानेर रियासत के जो राजा थे महाराजा गंगा सिंह ने रखी थी। गंगानहर की वितरिका सहित कुल लंबाई अगर बात करें तो 1280 किलोमीटर है और गंगानगर की प्रमुख जो शाखाएं हैं लक्ष्मी नारायण जी और लालगढ़ और करनी और समेजा, ये चार कुल मिलाकर यहाँ की उपशाखाएं। तो गंगानगर में गंग नहर को जीवनदायिनी उपनाम से जाना जाता है। यह नहर है सतलज नदी के पंजाब की फिरोजपुर के निकट यानी हुसैनीवाला से निकलती हैं और यह नहर राजस्थान के श्री गंगानगर के संका गांव में प्रवेश करती है और शिवपुर और श्री गंगानगर, जोरावरपुर, पदमपुर, रायसीनगर और स्वरूप शहर होते हुए अनूपगढ़ तक जाती है। अगली परियोजना है राजीव गांधी सिद्धमुख नहर। तो यह परियोजना उन्नीस सौ इक्यासी को राजस्थान, पंजाब, हरियाणा को के मध्य ये एक संयुक्त परियोजना है और 89 के अंदर उन्नीस सौ नवासी के अंदर राजीव गांधी द्वारा इसका शिलान्यास किया गया था और इस परियोजना का आर्थिक जो सहयोग है वो हमें यूरोपीय आर्थिक सहयोग से मिलता है। और और ये जलापूर्ति कौन सी नदी करती हैं तो रावी और ब्यास। और इस परियोजना राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले के जो बिरानी जो गांव है भादरा में पड़ता है, भादरा तहसील हनुमानगढ़ में तो ये प्रवेश करती हैं। और इस नहर की जो लंबाई है वो दो सौ चौपन किलोमीटर है और ये इंदिरा गांधी नहर के बाद की सबसे बड़ी लंबी नहर है। और नाविन जिले की बात करें तो हनुमानगढ़ जिले की अगर बात मैं बात करूँ तो दो तहसील आती है, नौर और भादरा। और चूरूगढ़ चूरू की अगर बात करें तो दो भी दो तहसील आती हैं, राजगढ़ और तारानगर। इसका जो शिलान्यास किया था 12 जुलाई 2002 को सोनिया गांधी ने और इस परियोजना को हनुमानगढ़ जिले के भादरा तहसील के बिरानी गांव में इसका जो लोकार्पित किया था और इसका जो नाम शहीद मुख नहर से बदलकर राजीव गांधी शहीद मुख नहर परियोजना किया गया था। नर्मदा परियोजना अगला स्थान सांचौर, जालोर, गुड़ा मनाली, बाड़मेर नदी कौन सी है तो नर्मदा। तो ये दो जगहों पर यानी पानी यहाँ पे सिंचित किया जाता है। और ये नर्मदा नदी पर जो बना हुआ सरदार सरोवर बांध जो गुजरात से यहाँ से ये निकलती हैं और इस बांध से राजस्थान को अपन जो पानी जो मिलता है वो जीरो पॉइंट पाँच एम ए एफ पानी मिलता है हमें। इनकी जो कुल लंबाई है चौहत्तर किलोमीटर और गुजरात में इनकी लंबाई है चार सौ अट्ठासी किलोमीटर। और सत्ताईस मार्च दो हज़ार आठ को सीलू गांव जालोर में ये परियोजना का पहली बार जल का प्रवेश किया गया था और ये वसुंधरा राजे द्वारा करवाया गया था। राजस्थान की ये प्रथम परियोजना जिसे सिंचाई केवल फव्वारा पद्धति से होता है और इसकी कुल जो बारह वितरिकाएँ हैं, जिसमें से तीन जो लिफ्ट नहर बनाई गई हैं, एक तो सांचौर, एक भादरेड़ा, एक पनौरिया। अगली गुड़गांव नहर परियोजना हरियाणा राजस्थान की संयुक्त परियोजना है। यह यमुना नदी के ओखला के पास निकलती हैं। ये राजस्थान में प्रवेश हरियाणा के बाद भरतपुर जिले के कामा तहसील जुरेरा गांव में प्रवेश करती हैं। गुड़वा गुड़गांवा जो नहर नहर है इसे भरतपुर की कामा और डिंग तहसील में पानी की व्यवस्था होती है। इसका जो नाम बदलकर यमुना लिंक नहर कर दिया गया और यहाँ इनकी जो कैपेसिटी है इक्कीस सौ यानी क्यूसेक है और राजस्थान में पाँच सौ क्यूसेक पानी मिलता है हमें। हनुमानगढ़ नहर यमुना जल समझौते में राजस्थान की जो आवंटित जल का सत्तर प्रतिशत भाग उपयोग लिया जाता है। अगली भरतपुर नहर परियोजना, इसका जो निर्माण उन्नीस सौ सिक्सटी फोर के अंदर यम, यमुना नदी पर आगरा शहर से इसका जो निर्माण किया गया था। उत्तर प्रदेश के बाद में ये भरतपुर में ज़िले में प्रवेश करती है। इनकी कुल लंबाई अट्ठाईस किलोमीटर है, जो उत्तर प्रदेश में सोलह किलोमीटर और राजस्थान के अंदर बारह किलोमीटर है। इम्पोर्टेड डैम है रेणुका जी डैम परियोजना। ये दिल्ली, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड और हिमाचल, ये राजस्थान की संयुक्त परियोजना कुल मिलाकर छह राज्यों के अंदर पेयजल आपूर्ति के लिए ये डैम बना हुआ है। ये इस पर दो सहायक नदियां हैं, एक गिरी और टोंस नदी। और इस परियोजना में चालीस मेगावाट विद्युत उत्पादन होता है। और ये इस जो परियोजना का जो खर्च के वहन करेगी वो केंद्र सरकार करेगी, जबकि दस प्रतिशत है वो राज्य सरकार करेगी, नब्बे प्रतिशत वहन केंद्र सरकार करेगी। इसके बाद मध्यम और लघु सिंचाई परियोजना एक विसलपुर परियोजना है जो खारी नदी पर स्थित है और और ये कहाँ पे है तो विसलपुर गांव या टोडा रायसिंह टोंक पर ये त्रिवेणी संगम पर स्थित है, खारी, बनास और डाई। ये राजस्थान का कंक्रीट से बना हुआ पूरा का पूरा डैम है। और ये जो बांध है जयपुर, टोंक, किशनगढ़, ब्यावर और सरवाड़ा अजमेर शहरों को पानी उपलब्ध करवाती हैं, जलापूर्ति के लिए उपलब्ध करवाती हैं। इसके बाद में ईसरदा बांध परियोजना, ये बनास नदी के अत्यधिक जल लेने के लिए सिंचाई सवाई माधोपुर गांव के ईसरदा गांव से बनी हुई है। तो इसलिए इस परियोजना का जो संबंध है किस जिले से, तो सवाई माधोपुर। और इसके बाद में सोम कागदर परियोजना ये उदयपुर में है। इसके बाद में सोम कमला अमला सिंचाई परियोजना, और ये याद रख लेना ये कौन सी नदी है तो सोम नदी पर है, ये याद रख लेना। तो सोम कमला अम्बा जो परियोजना है ये भी डूंगरपुर जिले में, ये सोम नदी पर ही स्थित है। कमला नंबा गांव के समीप बांध बना हुआ है, ये डूंगरपुर उदयपुर गांव को सिंचाई के लिए पानी उपलब्ध करवाती है। इसके बाद मेजा बांध, ये भीलवाड़ा के मेजा गांव के निकट यानी कोठारी नदी पर निर्मित है और ये पेयजल स्रोत हैं, यानी पेयजल उपलब्ध करवाती हैं भीलवाड़ा शहर को, और इस भीलवाड़ा के आसपास गांव को भी सिंचाई उपलब्ध भी करवाती हैं। इसके बाद में अगला नारायण सागर परियोजना कहाँ पे है तो ये अजमेर ब्यावर बांध का नाम भी नारायण सागर है। कौन सी नदी पर है तो खारी नदी पर। और इसका जो तत्कालीन जो भारत के प्रधान प्रधानमंत्री थे 2002 के अंदर अटल बिहारी वाजपेयी ने इस परियोजना का सतलज धारा योजना का शुभारंभ किया था। पांचना परियोजना करौली में, करौली के समीप क्या है कि भाई गुडला के समीप यानी पांच नदियों यानी बरखेड़ा, भद्रावती, मांची, भैंसावट, अट्टा, ये पांच जो नदियां हैं, इन पांच नदियों के संगम पर जो बांध बना हुआ है ये, ये कच्ची मिट्टी कह सकते हैं कि मिट्टी से बना हुआ बांध है, यानी कच्चा ये बांध बना हुआ है और ये करौली में स्थित है, तो ये आप याद रख लेना। इसके बाद में मोरेल बांध ये दौसा में है। इसके बाद पार्वती परियोजना या फिर आंगाई बांध ये धौलपुर में स्थित है। और कौन सी नदी, नदी का अगर बात करें तो ये चंबल नदी पर स्थित है, सॉरी पार्वती नदी पर स्थित है। इसके बाद में गंभीरी परियोजना, ये इसका जो निर्माण है निम्बाहेड़ा चित्तौड़गढ़ में, और गंभीरी नदी है, ये गंभीर ये गंभीरी ये अलग अलग हैं दोनों। और ये, ये जो नदी है ये जो बेड़च नदी की सहयोग नदी है। आगे अन्य परियोजनाएं, तो चाकल जो सिंचाई जो परियोजना है जिसका संबंध है बूंदी, औराई सिंचाई परियोजना जिसका संबंध है चित्तौड़गढ़, छापी जो सिंचाई परियोजना है जिसका संबंध है झालावाड़ जिले से, बंद बारेठा सिंचाई परियोजना का जो संबंध है भरतपुर, भीम सागर जो परियोजना का संबंध है झालावाड़, नदी है उजाड़, हरिश्चंद्र सिंचाई परियोजना का संबंध है झालावाड़ में, मनोर थाना सिंचाई परियोजना है झालावाड़, और आडवान जो सिंचाई परियोजना है, आडवान लिख लेना, आडवान सिंचाई परियोजना का जो संबंध है भीलवाड़ा में। और इसके बाद सावन भादो कोटा और नंद संबंध परियोजना है वो राजसमंद में, चूलीदेई परियोजना है जिसका संबंध है करौली, और माधव सागर सिंचाई परियोजना का संबंध है दौसा, मानसी बाकल परियोजना का संबंध है उदयपुर से, राजीव गांधी परियोजना का संबंध है जोधपुर, और जाखम बांध आपको पता है कि राजस्थान का सबसे ऊंचा जो बांध है, और ये अनुपपुरा गांव प्रतापगढ़ जिले के एक नदी है जिसका नाम है जाखम नदी पर ये स्थित बांध है।
कोटा साणुबादो तकली परियोजना और जालोर की बांकली, सवाई माधोपुर इंदिरा गांधी सिंचाई परियोजना, ईसरदा सिंचाई परियोजना, तो ये भी याद रख लेना, ये भी बहुत बार आता है। तकली परियोजना कौन से जिले से संबंध रखता है, ये बहुत बार आ चुका है। आर ए सी नहीं, अनेक एग्जामों में पटवार हो गया, अनेक परियोजनाओं में इस परियोजना को प्रश्न हर कोई कंपटीशन इसे पूछती हैं। झालावाड़ जिले में कौन कौन सी जो परियोजना संचालित है, तो भीम सागर छापी परियोजना, हरिश्चंद्र सागर, पीपलदा परियोजना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। झालावाड़ की जितनी भी जो परियोजना जो संचालित है वो सारी सारी अपने आप में इंपॉर्टेंट है, हर एग्जाम में इसको पूछा जाता है। तो छापी कहाँ है, हरिश्चंद्र कहाँ है, चोली कहाँ है, तो ये याद कर लेना आप। बारह बेथली परियोजना, लासी परियोजना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा जा चुका है। हथियादेई ये बहुत इंपॉर्टेंट है, तो ये इसको याद कर लेना। विलास को भी याद कर लेना, तो ये सारी सारी बारह में। बूंदी गरदड़ा परियोजना और गुड़ा परियोजना, ये दोनों अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट बूंदी की है और बहुत अक्सर बहुत बार एग्जाम में पूछा जा सकता है। और पार्वती परियोजना, तो ये भी उसको याद कर लेना। इसके बाद में पूर्वी राजस्थान नहर परियोजना है, ये प्रस्तावित परियोजना है राजस्थान की, और बजट सेशन 2022 और 23 के अंदर उसको छियानवे सौ करोड़ प्रस्तावित पूर्वी राजस्थान नहर परियोजना का निगम का गठन किया गया था और तेरह जिलों में इसको पेयजल सिंचाई के लिए उपलब्ध करवाया जाएगा। ये तेरह जिले जिसमें झालावाड़ यानी कोटा संभाग और आ, पूरा रहेगा। और इसके बाद में सवाई माधोपुर, करौली, धौलपुर, भरतपुर, दौसा, अलवर, जयपुर, अजमेर व टोंक और दक्षिण पूर्वी राजस्थान की जो प्रमुख जो नदियां हैं उनको आपस में जोड़ा जाएगा। अगले चंबल धौलपुर भरतपुर बृहद सिंचाई परियोजना, ये भी प्रस्तावित परियोजना है। ये आठ शहरों और नौ सौ तिरपन गाँवों और धौलपुर जिले के एक सौ बत्तीस गाँव चंबल नदी का पानी उपलब्ध हो सकेगा। और यह यो जो पेयजल जो परियोजना है वो तीन हज़ार एक सौ साठ करोड़ रुपए की लागत से बनेगा। अगली जो मोस्ट इम्पोर्टेंट है नीराचल योजना, राजस्थान के दो जिलों में संचालित है, एक तो उदयपुर, एक है जोधपुर। और वाटरशेड नीराचल परियोजना के अंतर्गत शामिल है वो केवल और केवल और जोधपुर आता है। ये बहुत बार एग्जाम में पूछा जा चुका है कि भी नीराचल योजना किस जिलों में संचालित है, तो उदयपुर और जोधपुर। और वाटरशेड नीराचल परियोजना है वो पूछे तो केवल जोधपुर आएगा। और जीवन धारा योजना किससे संबंधित है, तो लघु और सीमांत कृषकों को कुएं निर्माण के लिए अनुदान राशि देती हैं, तो इसलिए ये योजना इससे रिलेटेड है। तो हमारा आज का सेशन कैसा लगा ये कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और आज के सेशन में बस इतना ही, मिलते हैं अगले सेशन के अंदर, तब तक के लिए धन्यवाद।